आज मैं आपको एक और औषधि पेड़ से परिचय कराने वाला हूँ। ये जो आप औषधि पेड़ देख रहे हैं, इस औषधि पेड़ का नाम है महुआ और इसकी जो फूल आते हैं वे भी महुआ के नाम से जाने जाते हैं। अभी ये फूल से भरा हुआ है और ये देख सकते हैं आप, इसके पत्ते गिर चुके हैं, इसका पतझड़ हो चुका है और इसके सभी के सभी पूरे के पूरे पेड़ में इसके फूल आ चुके हैं और उन फूलों को ही महुआ कहा जाता है क्योंकि महुआ का पेड़ है। आप देख लीजिए। और इन महुआ का आज मैं प्रयोग बताऊंगा कि ये महुआ किस किस बीमारियों को दूर करने के लिए किया जाता है। तो देखिए, ये जो वृक्ष से नीचे गिर रहे हैं ये है महुआ और इसके ये फूल बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही मधुर और बहुत ही अच्छे पौष्टिक होते हैं। ये जो महुआ है आप देख सकते हैं, ये है वो फूल महुआ के। इसका प्रयोग मदरा बनाने के काम में मत लाइए, ये एक औषधि है, इसका प्रयोग औषधि के रूप में कीजिए तभी आप लाभ पाएंगे। तो ये इनका प्रयोग बहुत ही अच्छा है आपकी थकावट को, आपकी जो कमजोरी को दूर करने के लिए। आप इन महुओं को ले लीजिए और महुओं को लेकर के आप सुखा लीजिए और सुखा करके आप इसमें जो है चने साथ में भून करके, चनों को भून लें और थोड़े महुओं को भी भून लें। चने और महुओं को भून करके अगर आप इनका सेवन करते हैं, इनका सुबह सुबह नाश्ता करते हैं, तो फिर ये आपके शरीर की कमजोरी को, आप कितना भी काम कर लें उसकी थकावट को ये दूर कर देगा और ये महुआ आपको हष्ट पुष्ट बनाएगा, क्योंकि इसमें किशमिश किशमिश से भी ज़्यादा गुण पाए जाते हैं। किशमिश में से ये एक से दो परसेंट ज़्यादा ही लाभकारी है। इसलिए जो गरीब वर्ग के लोग हैं वे किशमिश नहीं सेवन कर सकते तो महुए का सेवन किए हैं। महुआ आपकी बीमारियों को दूर तो करेगा ही करेगा, आपकी कमजोरी को दूर कर देगा। ये भूख को बढ़ाता है और ये बवासीर को दूर करता है, ये पाचन शक्ति बढ़ाता है, ये ताकत को बढ़ाता है। बीमारियों में जो है बवासीर में आप इसका महुए का सेवन करें तो आपकी जो पाखाना है वो साफ और खुल के आना शुरू हो जाएगा। अगर आपको कहीं पर सूजन है, दर्द है तो या चोट है, कुछ भी आपको प्रॉब्लम हो रही है तो इन महुओं को आप ताज़ा ले लीजिए और लेकर के आप उसको कूट पीस करके लुगदी बना करके आप वहाँ पर रखें तो आपका दर्द, आपकी सूजन, आपकी जो है वो एकदम गायब हो जाएगी और ये आपको बहुत ही अच्छा लाभ प्रदान करेगा महुआ। तो महुआ बहुत अच्छा है और हड्डी भी जोड़ने का ये काम करता है। आपकी हड्डी टूट गई है, हड्डी कहीं भी आ गई तो आपका इसको कूट करके और लुगदी बना करके और रख दें और फिर बांध दें तो हड्डी भी जुड़ जाती है। तो ये महुआ का प्रयोग कुछ बताया।